हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वर्ल्ड कप के एक और महामुकाबला मैच में जो खेला जाएगा इंडिया बनाम नीदरलैंड के बीच में। ये वर्ल्ड कप का आखिरी लीग मैच होगा जिसमें कि इंडिया पहले क्वालिफाई कर गई है और नीदरलैंड का ये लास्ट मैच है, उसके बाद वो जाएगी घर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन से खिलाड़ी आपके लिए ट्रंप कार्ड साबित होने वाले हैं, कौन से खिलाड़ी यहाँ पर फॉल्प होने वाले हैं, कैसे खिलाड़ी को आपकी टीम में लेकर चलना पड़ेगा और एक तरफा विन आप कैसे कर सकते हैं इस मैच में। हम आपको बताने वाले हैं कि आप एक तरफा जीएल विनिंग कर सकते हैं इस मैच में। बस थोड़ा सा आपको वीडियो का ध्यान देना पड़ेगा और हम आपको स्टेट्स के साथ एनालिसिस करने वाले हैं, सारा स्कोर हम आपको बताने वाले हैं, यहाँ पर एक एक स्टेट्स हम आपको बताने वाले हैं जिससे कि आपका टीम लाजवाब बनने वाला है और आप अच्छा अच्छा जीएल में अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं। कोई भी अपडेट होता है तो वो आपको टेलीग्राम पे देते हैं, तो हमें टेलीग्राम पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकेंगे, वहाँ पर आपको टीम भी देते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको कैसे किस परिस्थिति में किसको लेकर चलना है और किसे ड्रॉप करना है, कौन से खिलाड़ी आपके लिए अच्छे साबित होने वाले हैं और कौन किसका यहाँ पर पलड़ा भारी रहने वाला है। हम आपको इसमें वीडियो में टीम भी बनाकर देने वाले हैं कि किस स्थिति में आपको टीम बनाना है और किसके पक्ष में टीम बनाने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं जो मैच होने वाला है इंडिया और नीदरलैंड के बीच में, इसमें क्या पोजीशन रहने वाला है। तो आपको पता ही कि इंडिया बहुत ही तगड़ा टीम है और नीदरलैंड अभी उभरती हुई टीम आ रही है, काफ़ी भारी पड़ने वाला है इंडिया यहाँ पे नीदरलैंड के तरफ से। तो आपके इसके कुछ दो ही प्लेयर ऐसे लेने हैं, जैसे दो या तीन खिलाड़ी लेकर चलने हैं, वो हमको बताने वाले हैं, जैसे कि आपके लिए ट्रम्प कार्ड साबित होने वाले हैं, वो सभी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पे इंडिया का जो पल रहा है वो भारी रहेगा, नीदरलैंड का डाउन रहेगा, ठीक है। इसमें हम बात करते हैं कि मैच कहाँ पे होने वाला है, तो आपको पता ही है कि ये चिन्नास्वामी स्टेडियम में होने वाला है बेंगलुरु में, ठीक है। बेंगलुरु में यह मैच होने वाला है। इसका जो हमको लास्ट पाँच ओडीआई का हम एवरेज देखते हैं तो दो सौ सोलह हमें निकल के आता है इस पिच का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर रोहित जैसे बल्लेबाज, विराट कोहली, शुभमन गिल जैसे बल्लेबाज यहाँ पर 300 प्लस का स्कोर खड़ा कर देंगे। देखिए अगर पहले बैटिंग करती है, यहाँ पे 200 एवरेज आपको दिख रहा हो, दो सौ सोलह का एवरेज, लेकिन इंडिया पहले बैटिंग करती है दोस्तों, तो हम यकीन मानिए ये स्कोर 300 प्लस जाने वाला है, ये स्कोर आपको 300 प्लस जाने वाला है। वहीं अगर नीदरलैंड पहले बैटिंग करती है, इस स्थिति में अगर नीदरलैंड पहले बैटिंग करेगी तो दोस्तों ये स्कोर आपको 100 से लेकर 150 के बीच में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आपको ज़्यादा से ज़्यादा तो 180 के बीच में ऑल आउट हो जाएगी ये टीम, अगर पहले नीदरलैंड पहले बैटिंग करती है तो, या फिर पहले इंडिया ही बैटिंग कर रही है, नीदरलैंड आती है चेस करने के लिए, तो ऐसे स्थिति में नीदरलैंड बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे डरा हुआ रहेगा और उसका जो स्कोर है वो आपको 100 के अंदर भी निपट सकता है। तो इस स्थिति में आपको देखना पड़ेगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि किस स्थिति में आपको प्लेयर को लेना है और किसे ड्रॉप करना है, कौन से खिलाड़ी अच्छे साबित होने वाले हैं। देखिए बात करते हैं हम सबसे पहले विकेट कीपर के सेक्शन में, तो आप हम देखेंगे विकेट के सेक्शन में हमको देख, देखने को मिल जाएगा के एल राहुल और एस एडवर्ड का। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं, ठीक है, ये भी अच्छे खिलाड़ी हैं, ये भी अच्छे खिलाड़ी है। के एल राहुल ज़्यादा अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन यहाँ पे इनका जो पॉइंट देखेंगे चार सौ छः पॉइंट है और एस वेडेवर का पॉइंट जो है वो चार सौ उनचास है। हालांकि आप देखते हैं इंडिया के खिलाड़ी के एल राहुल अच्छा पॉइंट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इनसे ज़्यादा पॉइंट एस एडवर्ड का है विकेट कीपर के सेक्शन में। अब ये क्यों है ऐसे हम और ये क्यों ज़्यादा लीड लेकर रखे हुए हम आपको बताने वाले हैं। देखिए होता क्या है कि इंडिया के खिलाड़ी जो अभी जिस फॉर्म में चल रही है दोस्तों, आपको पता ही है कि उनका जो ओपनर बैट्समैन है जैसे के एल राहुल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, रोहित शर्मा, शुभमन गिल और विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ये सब ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि इनको मौका ही नहीं देते खेलने का। के एल राहुल को ज़्यादा मौका ही नहीं देते खेलने का, और ये अगर देते भी हैं तो लास्ट के दस ओवर जो बाकी रहता है उसमें, जैसे कि चालीस ओवर हो गया या फिर इकतालीस ओवर से लेकर पचास ओवर के बीच में, ऐसी स्थिति में ये आते हैं और कुछ स्कोर कर पाते हैं, इनका पॉइंट ज़्यादा नहीं बन पाया। लेकिन हालांकि ये बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। अगर देखिए अगर दूसरी टीम रहता तो हम आपको पूरा एफर्ट करते हैं कि आप के एल राहुल के साथ जाएं, ठीक है, लेकिन ऐसे स्थिति में आपको के एल राहुल को ड्रॉप करना पड़ेगा इस मैच में, वो हम आपको बताने वाले हैं क्यों। तो इस मैच में हम बात कर रहे थे पहले कि पॉइंट इनका क्यों ज़्यादा है, तो देखिए यहाँ पे इनको कम चांस मिलता है खेलने का और एस वेडवर्ड जो है इसको चांस ज़्यादा मिलता है, इसलिए विकेट कीपर में ये चौथे पाँचवें डाउन पर आते हैं, लेकिन इनको ज़्यादा चांस मिलता है। वो इसलिए ज़्यादा मिलता है दोस्तों क्योंकि जो ओपनर बैट्समैन है इनके, जो भी आप एम वोट देखेंगे या फिर आप वी सिंह देखेंगे, वी सिंह तो अभी नहीं खेल रहे हैं, उसके जगह पे आपको देखने को डब्ल्यू वैरेसी या फिर एम वोट, ये सब खिलाड़ी ऐसे हैं दोस्तों कि जो कि बहुत पहले ही आउट हो जाते हैं और इसके जगह पे आपको देखने को मिल जाएगा कि बहुत जल्दी इनको बैटिंग करने का चांस यहाँ पे मिल जाता है, जिसके कारण से ये अच्छे खेलते हैं, किसी किसी मैच में तो बहुत लाजवाब खेलते हैं और पॉइंट इनका इसलिए के एल राहुल से ज़्यादा है। तो आपको आपको समझ में आ गया होगा क्यों इनका ज़्यादा पॉइंट है। तो हम बात करते हैं कि आपको के एल राहुल को यहाँ पर ड्रॉप करना है और इसको एस एडवर्ड को लेकर चलना है, ठीक है दोस्तों। इस मैच में आपको एस एडवर्ड को लेकर चलिएगा। के एल देखिए वो इसका इसलिए हम रीज़न बता रहे हैं, रीज़न ये है कि इंडिया अगर पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो जो इसके ओपनर बैट्समैन है, चार ओपनर बैट्समैन आपको देखने को मिल जाएगा, रोहित शर्मा, फिर आपको विराट कोहली, शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर, ये ये प्लेयर ही आपको 40 से 50 ओवर खेल जाएंगे दोस्तों। ये चारों मिलकर ही 40 से 50 ओवर खेल जाएंगे, तो इनको कम चांस मिलने मिलने का यहाँ पे चांस है, ठीक है। तो ऐसे स्थिति में आपको क्या करना है, जो के एल राहुल को ड्रॉप करना है। नीदरलैंड अगर पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो इसका भी कम सिलेक्शन, मान लीजिए कि एक सौ पचास या फिर 200 के अंदर इनका ऑल आउट हो जाएगी, ये टीम ऑल आउट हो जाएगी। ऐसे स्थिति में जो बैट्समैन आएंगे, बैट्समैन में आपको रोहित शर्मा, शुभमन गिल और विराट कोहली ये सब आएंगे, श्रेयस अय्यर मारकर मैच को जिता देंगे, तो इनको लेना आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद नहीं है, आपका माइनस में रह जाएगा। उससे अच्छा है कि आप एस एडवर्ड की तरफ जा सकते हैं, ये तीस से चालीस पॉइंट दे देंगे या फिर पचास पॉइंट देंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होने वाला है, तो आप इसे अपनी टीम में लेकर चलिएगा। तो इस खिलाड़ी को आपको लेकर चलना है, क्यों लेकर चलना है वो मैंने आपको यहाँ पे क्लियरिफाई कर दिया है, तो इस स्थिति में आपको ऐसे लेकर चलना है। चलिए आप बात करते हैं बैट्समैन में किसे लेकर चलना है। रोहित शर्मा, रोहित शर्मा बहुत ही लाजवाब खिलाड़ी है इंडिया के, आपको तो पता ही है दोस्तों। यहाँ पे इनका इक्यानवे खिलाड़ी मतलब सिलेक्शन है इनका, और ये बहुत तगड़ा खेलते हैं, छः सौ नौ पॉइंट लेकर बैठे हुए हैं। अब देखिए दोस्तों बात करते हैं कि रोहित शर्मा हमेशा चालीस से अभी इस ज़्यादातर देखेंगे तो चालीस से पचास रन पे आउट हो जा रहे हैं, लेकिन इनका जो पॉइंट रहता है dream11 का वो अक्सर आपको साठ से लेकर सत्तर पॉइंट देखने को मिलता है। वो इसलिए रहता है दोस्तों क्योंकि ये बहुत फास्ट खेलते हैं, कम बॉल में ज़्यादा रन रन बनाते हैं, तो कम बॉल में ज़्यादा रन बनाते हैं तो इसका मतलब है कि आपका जो पॉइंट है वो बन जाता है यहाँ पे साठ से सत्तर डी लगने का चांस रहता है इनका, मतलब पॉइंट ज़्यादा देते हैं, इसलिए इनका पॉइंट यहाँ पर जाता है। तो रोहित शर्मा को अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा, इसे एज अ कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं आज के मैच में। रोहित शर्मा को लेकर चलिएगा, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो कैप्टन के तौर पर इसे इस्तेमाल करना है, वो हम आपको आगे बताने वाले हैं कि कैसे किस स्थिति में आपको इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है। उसके जगह पर विराट कोहली, विराट कोहली को आप बिल्कुल लेके चल सकते हैं, इसे आप अपने टीम में जरूर रखिएगा। 92% सिलेक्शन है, बहुत ही सेफ खिलाड़ी है, सभी लेकर चल रहे हैं, आपको भी इसे लेकर चलना पड़ेगा। 708 पॉइंट लेकर बैठे हुए पर मैच में खेल रहे हैं और ऐसा लगता है कि पर मैच में ये शतक मार देंगे। वो तो आपको पता ही है कि कितना क्लोज रहते हैं, हालांकि दो तीन मैच में तो मार भी दिए हैं शतक, लेकिन हालांकि ज़्यादातर मैच में क्लोज रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सात सौ आठ पॉइंट, इनको तो आप लेकर चलिएगा, इसे भी सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं शुभमन गिल, शुभमन गिल इसे बिल्कुल लेकर चलिएगा, मतलब इंडिया का जो खिलाड़ी हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, इंडिया के जो खिलाड़ी हैं कम से कम आप उसे अपने टीम में चारों ओपनर को लेकर चलिएगा, इस चारों ओपनर को लेकर चलना है, जैसे श्रेयस अय्यर को इसे लेकर चलना है, इसलिए लेकर चलना है क्योंकि हम आपको बता दिया पहले कि इंडिया पहले बैटिंग करती है तो चालीस से पचास ओवर ये सभी खेल जाएंगे, उसके बाद जो प्लेयर आएंगे ज़्यादा पॉइंट नहीं देने वाले हैं। नीदरलैंड पहले बैटिंग करती है तो जल्दी आउट हो जाएंगे, तो ये चारों मिलकर जिता देने वाले हैं, तो ऐसे स्थिति में आपको ये चारों को लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि डब्ल्यू वेरेसी का, देखिए ये भी खिलाड़ी अच्छे हैं, लेकिन आप इसे ड्रॉप करके चलेंगे, मतलब यहाँ पे हम कहने का मतलब नीदरलैंड का जो भी ओपनर बैट्समैन है उसे आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। दूसरे तरफ आपको बॉलर देखने को मिल जाएगा, इंडिया का जो तगड़ा बॉल बॉलिंग अटैक है वो कितना ही तगड़ा अटैक अटैक है, तो आप इस स्थिति में उसे छोड़ इसे छोड़ के चलना पड़ेगा। सूर्य कुमार यादव को छोड़ के चल सकते हैं, इसके कम चांस है कि इसमें चांस मिले इनको, हालांकि ओपनर डाउन के बैट्समैन ही यहाँ पर जिताने वाले हैं मैच को। एम बोर्ड को भी आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, इनका एक सौ साठ पॉइंट मात्र टोटल आठ नौ मैच में देखने को मिल जाएगा। तीन आदम मुनर का देखेंगे तो इनका भी दो परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में अच्छा खेले थे, लेकिन आप इसे एज अ पेंटर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके लिए पंटर के तौर पर अच्छे काम आने वाले हैं, तो आप इसे एज अ पेंटर के तौर पर जा सकते हैं इस खिलाड़ी के साथ, लेकिन इसे ड्रॉप करके चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन पेंटर के तौर पर इसलिए काम आने वाले हैं क्योंकि ये चौथे पाँचवें डाउन पर आएंगे तो पंटर के तौर पर आपके लिए काम आने वाले हैं, तो ऐसे स्थिति में आप इसके साथ जा सकते हैं दोस्तों। चलिए आप बात करते हैं कि ऑलराउंडर में, तो ऑलराउंडर में आपको किसे लेकर चलना पड़ेगा। रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा को बिल्कुल लेकर चल सकते हैं, नाइन्टी वन परसेंट सिलेक्शन है इनका दोस्तों। और यहाँ पे बात किया जाए तो पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, और यहाँ पे जो इनका अगर देखेंगे आप जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन भी है और slow left arm outer box भी करते हैं, ठीक है। इनका ड्रीम टीम देख रहे हैं सत्तासी परसेंट यहाँ पर आके आ रहा है इनका, मतलब जो मैच खेले हुए आठ मैच में, आठ मैच में सत्तासी परसेंट स्कोर इनका, इनका एवरेज स्कोर पॉइंट देखेंगे तो इक्यासी का रहता है, मतलब पर मैच में ये निकाल रहे हैं पॉइंट और दे रहे हैं आपको, मतलब हर मैच में डीटी दे रहे हैं, एक ही मैच में डीटी नहीं दिए होंगे, लेकिन सत्तासी परसेंट बहुत मायने रखता है दोस्तों। आठ मैच में सत्तासी पॉइंट फाइव परसेंट ड्रीम टीम देना मतलब बहुत ही लाजवाब है, तो आप इसे टीम में अपने जरूर में जरूर रखिएगा। और ये यहाँ पे विकेट भी निकालने का कारगर पे रहते हैं, विकेट भी निकालेंगे। वहीं पे हम बात करते हैं बीडी रेड्डी का, तो बीडी रेड्डी का देखेंगे तो छह सौ एक ड्रीम पॉइंट दिए हुए हैं। ये खिलाड़ी भी बहुत स्पेशल रहने वाले हैं, ये खिलाड़ी बहुत ही स्पेशल रहने वाले हैं। बीडी लेडी बहुत नौजवान खिलाड़ी है और अच्छा खेलते हैं नीदरलैंड की तरफ से, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा। ये खिलाड़ी परिस्थिति के अनुसार बहुत अच्छा खेलते हैं और बॉलिंग के साथ साथ विकेट भी आपको निकाल के देने वाले हैं, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा, इसे ड्रॉप मत कीजिएगा। एल वैन विक, देखिए इसे अपने टीम में आप लेके चलना पड़ेगा, इसे ड्रॉप नहीं करना है। मतलब ऑलराउंडर में जितने भी नीदरलैंड के बैट्समैन आपको देखने देख, देखने को मिल जाएंगे, बैट्समैन या बॉलर, तो आप उसको क्या करिएगा, बिल्कुल लेके चलना है, इसे अपने टीम में जरूर लेके चलिएगा। पाँच सौ पंद्रह डी टी यहाँ पर पॉइंट देके बैठे हुए हैं, मतलब ये खिलाड़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा, ये आपकी टीम में होने ही चाहिए। सी एकरमैन, देखिए इनका परसेंटेज जो है वो सिलेक्शन जो है कम हो गया, सत्रह हो गया, लेकिन हम आपको प्रीफर करने वाले हैं कि आप जरूर इसके साथ जाइएगा, ये आपके लिए अच्छे साबित होने वाले हैं दोस्तों। सी एकरमैन, इसे जरूर लेकर चलिएगा, ये बॉलिंग के साथ बैटिंग भी करते हैं, तीसरे नंबर पर आएंगे और इस मैच में अच्छा खेलेंगे, बॉलिंग के हिसाब से हो या फिर बैट्समैन के हिसाब से हो, थोड़ा बहुत आपको अच्छा पॉइंट देने वाले हैं। इनका जो पॉइंट रहने वाला है दोस्तों वो आपको तीस से लेकर चालीस पॉइंट रहने वाला है इस मैच में, तो आप इसे जरूर लेकर चलिएगा, ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन साबित हो सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने टीम में ऑलराउंडर को अपने टीम में जगह दीजिएगा, इस तरह से आप यहाँ पे लेंगे। चलिए अब बात करते हैं बॉलर में। तो बॉलर में देखिए क्या होगा दोस्तों, बॉलर में आप मोहम्मद शमी को बिल्कुल लेके चलेंगे। चौरानवे परसेंट सिलेक्शन है इनका, पाँच सौ बाईस पॉइंट दिए हुए हैं। पिछले सभी मैचों में देखते हैं दो विकेट, पाँच विकेट, पाँच विकेट तरह निकाले हुए हैं, तीन विकेट, चार विकेट निकाले हुए हैं। बहुत तगड़ा खिलाड़ी है, इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा और इसे सीबीसी के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बहुत आपके लिए अच्छा ऑप्शन होगा। हम हालांकि आपको बताने वाले हैं कब इसको सीबीसी के तरफ इस्तेमाल कर सकते हैं। जसप्रीत बुमराह, जसप्रीत बुमराह को बिल्कुल आप लेकर चल सकते हैं, इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। पी मैकिरन, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं, ये आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं दोस्तों, तो इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। पी मैकिरन का ये आपके लिए अच्छे साबित होंगे। कुलदीप यादव को आज के मैच में आपको ड्रॉप करना है। ड्रॉप इसलिए करना है दोस्तों क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं जो नीदरलैंड की टीम है उसे जो अगर पहले बैटिंग करती है तो जो भी फास्टर बॉलर है वो सभी उखाड़ कर रख देने वाले हैं, तो आप इसे अपने टीम में मत रखिएगा कुलदीप यादव को, आज इसे ड्रॉप कर चलिएगा। आपको सिर्फ एक ही स्पिनर लेके चलना है, वो भी आपको लेकर चलना है रविंद्र जडेजा को, इसे अपने टीम में रखिएगा। कुलदीप यादव को आज ड्रॉप करके चलिएगा, ठीक है। वहीं पर बात करते हैं मोहम्मद सिराज को, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा। ये इस मैच में कम से कम तीन से चार विकेट निकालने वाले हैं मोहम्मद सिराज, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा, ये स्पेशल खिलाड़ी साबित होने वाले हैं, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा, ये अच्छे खिलाड़ी आपके लिए होंगे। चलिए बात करते हैं ए दत्त का, तो आप इसे ड्रॉप करके रख दीजिएगा। पिछले जो भी मैच में आप देखेंगे तो एक दो विकेट तो निकालते ही हैं, लेकिन इस मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं करेंगे। इंडिया के खिलाड़ी बहुत तगड़ा खेलते हैं, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रन निकाल लेंगे और विकेट नहीं मिलने वाला है। विकेट अगर मिलेगा भी तो ऑलराउंडर में कुछ खिलाड़ी है, इनको मिलने का चांस हो सकता है, तो ऐसे स्थिति में आपको इसे ड्रॉप करके चलना पड़ेगा, इसे ड्रॉप कर चल सकते हैं, are Van der को ड्रॉप करके चल सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आपको अपनी टीम में कैप्टन के तौर पर किससे इस्तेमाल कर सकते हैं और क्यों इस्तेमाल करना है, और हम बाद में बात को आपको team टीम भी देने वाले हैं कि आप किस कैसे स्थिति में किसे लेकर चलने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं अब विकेट कीपर में, तो विकेट कीपर में आपको यहाँ पर किसी भी को कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाकर नहीं जाना है, इसे यहाँ पे आपको ड्रॉप कर चलना है। बैट्समैन में देखिए, बैट्समैन में क्या होगा, रोहित शर्मा आपके लिए कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल हो सकते हैं और वीसी के तौर पर इस्तेमाल हो सकते हैं। वो इसलिए हो सकते हैं दोस्तों क्योंकि पहले बैटिंग करने के लिए आएंगे तो बहुत रन मारने वाले हैं, ऐसी स्थिति में आपके लिए ये बहुत ही तगड़ा काम करने वाले हैं, तो इसे अपनी टीम में जरूर सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं बात करते हैं विराट कोहली का, तो बिल्कुल विराट कोहली की तरफ आप सीबीसी के तौर पर जा सकते हैं। अगर फर्स्ट डाउन वाले फर्स्ट डाउन वाले अगर बैट्समैन अगर आउट होते हैं कुछ अगर ऐसा स्थिति में, तो आपको विराट कोहली साथ देने वाले हैं और यहाँ पे आपको लंबा स्कोर देखने को मिल जाएगा, शतक भी मार सकते हैं, ठीक है। तो इसे अपनी टीम में जरूर रखिएगा। वहीं पे बात करते हैं शुभमन गिल, तो बिल्कुल आप इसके साथ कैप्टन के तौर पर जा सकते हैं और वीसी के तौर पर जा सकते हैं। पहला चॉइस तो आपका सबसे पहले जो पहला चॉइस है कैप्टन का वो होना चाहिए आपका रोहित शर्मा। रोहित शर्मा आपके फर्स्ट चॉइस होना चाहिए कैप्टन के तौर पर। दूसरा चॉइस आपका शुभमन गिल, शुभमन गिल आपके लिए भी अच्छे हो सकते हैं, तो इसे अपने जगह रखिएगा। विराट कोहली भी आपके लिए फर्स्ट चॉइस होना चाहिए, ये आपके लिए अच्छे साबित होने वाले हैं, ठीक है। तो फर्स्ट चॉइस इनका आपका रोहित शर्मा और दूसरा चॉइस जो है वो आपका विराट कोहली, ये इस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, इसे अपनी टीम में रख सकते हैं। ऑलराउंडर में दोस्तों, ऑलराउंडर में आप रविंद्र जडेजा के साथ फर्स्ट चॉइस में जा सकते हैं और दूसरी तरफ आप बीडी रेड्डी के साथ जा सकते हैं सीबीसी के तौर पर, ये आपके लिए अच्छे साबित होने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं एल्विन विक का, तो इसे आप कैप्टन एज ए कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन तौर पर इस्तेमाल नहीं करिए नहीं कीजिएगा। अब चलते हैं बॉलर में। बॉलर में आपको किसे लेकर चलना है, तो बॉलर में मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी आपके लिए बहुत तगड़ा रहेंगे। देखिए हो सकता है इसे नया बॉल से कम चांस रहता है, ये सात से आठवें आठवें ओवर में आएंगे और विकेट निकालेंगे, विकेट निकालेंगे तो फिर विकेट निकालते ही रहेंगे। यहाँ पे इनका जो बॉल विकेट निकालने का चांस है वो कम से कम चार से पाँच विकेट निकालने का दरकरार बनता है कि ये चार से पाँच विकेट निकाल देंगे। जसप्रीत बुमराह यहाँ पे ये दो से तीन विकेट निकालने का दम रखते हैं, दो से तीन विकेट निकाल सकते हैं आज के मैच में। तो दोस्तों इसे आप अपनी टीम में जरूर जगह दीजिएगा एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर, तो ये आपके लिए अच्छा हो सकते हैं। फर्स्ट चॉइस ये सब आपके लिए होना चाहिए। वहीं बात करते हैं कुलदीप यादव को, तो अब इसे ड्रॉप करके चल रहे हैं। मोहम्मद सिराज, मोहम्मद सिराज देखिए यहाँ पे इस मैच में आपको बोल रहे हैं कि ये सबका ध्यान रहेगा मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह पर, ठीक है, लेकिन आपको इस मैच में ध्यान देना है कि मोहम्मद सिराज पर, ये यहाँ पर चार से पाँच विकेट निकाल सकते हैं दोस्तों, तो आपको इस पर ध्यान देना पड़ेगा मोहम्मद सिराज पर, ये विकेट निकाल सकते हैं चार से पाँच विकेट, तो इस पर जरूर ध्यान रखिएगा। और विकेट निकालेंगे तो अच्छा पॉइंट आपको कवर करके देने वाले हैं, एक सौ से लेकर डेढ़ सौ के ज़्यादा ही आपको पॉइंट देने वाले हैं, तो इसे अपनी टीम में जरूर जगह दीजिएगा और एज अ कैप्टन के तौर पर इसे इस्तेमाल करना है आपको, ठीक है। वहीं बात करते हैं ए दत्त को, तो इसे आपको ड्रॉप करना ही है, इसे ड्रॉप करना ही है। चलिए आप बात करते हैं कि टीम कैसे स्थिति में आपको कैसे टीम बनाना है वो हम आपको बता देते हैं, जिससे कि आपका बहुत अच्छा टीम बनने वाला है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हमें टीम जो बनाना है, तो पहला टीम, टीम वन में हम चलते हैं किसको अपने टीम में रखना है और किसे अपना कैप्टन और किसे वाइस कैप्टन बनाना है, तो हम यहाँ पे चलते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं कि यहाँ पे देखिए हमने के एल राहुल को लेके लेके चला है। आप यहाँ पे इसे ड्रॉप करके श्रेयस अय्यर के साथ जा सकते हैं, तो आप इसके साथ जा सकते हैं श्रेयस अय्यर के साथ। कैप्टन के तौर पर हम इस्तेमाल किए हैं विराट को या रोहित शर्मा को और शुभमन गिल को। चलिए मैं बात करते हैं विकेट कीपर का, तो हम बिल्कुल यहाँ पे एक ही विकेट कीपर को लेकर जाने वाले हैं। जो फाइनल अपडेट होगा वो हम आपको टेलीग्राम पर देने वाले हैं, तो आप टेलीग्राम पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे विकेट कीपर में हम सिर्फ एक लेकर चलने वाले हैं, एक विकेट कीपर को लेकर चलने वाले हैं, एस एडवर्ड को हम यहाँ पे इसे ड्रॉप करने वाले हैं। इसके जगह पर आपको श्रेयस अय्यर को लेकर चलिएगा। दो आपको यहाँ पे बॉलर देखने को मिल जाएगा, लेके चलें। ये अगर उखाड़ते भी हैं किसी को तो आपको श्रेयस अय्यर या फिर विराट कोहली संभाल लेंगे पारी को, तो यहाँ पे ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको इसे ड्रॉप करना है और एस एडवर्ड को लेकर चलना है। कैप्टन के तौर पर बैटर्स में देखेंगे तो बैटर्स में हम मात्र तीन खिलाड़ी लेकर चले हुए हैं, वो भी यहाँ पे आप देखेंगे रोहित शर्मा है और विराट कोहली, शुभमन गिल। ये इसलिए लेकर चले हुए दोस्तों क्योंकि विराट को रोहित शर्मा जो बहुत फास्ट खेलने वाले हैं और आज के मैच में शतक भी मार सकते हैं, तो अच्छा पॉइंट यहाँ पे इनको मिल सकता है। बैटर्स में आप विराट कोहली को, शुभमन गिल को, शुभमन गिल और ये दोनों अगर मान लीजिए 20 से 25 ओवर खेल लेते हैं, 20 से 25 ओवर खेल लेते हैं तो स्कोर आपको 200 से ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो ये अपना दोनों काम करके जा चुके होंगे। उसके बाद जो आएंगे विराट कोहली और फिर श्रेयस अय्यर, ये 50 ओवर तक खेल जाएंगे, 40 से 50 ओवर तक। तो ऐसी स्थिति में आप जो दूसरे बैट्समैन आएंगे उसे लेना यहाँ पे आपके लिए सेफ नहीं है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में आप रोहित शर्मा की तरफ जाएंगे और विराट कोहली और शुभमन गिल, ये इस स्थिति में जाना है दोस्तों जब इंडिया पहले बैटिंग करती है तब। ये आपको बिल्कुल आपको इस पर ध्यान देना पड़ेगा। जब टॉस होगी, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो आप रोहित शर्मा और शुभमन गिल को कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर जा सकते हैं, विराट कोहली और इसे ड्रॉप करके श्रेयस अय्यर को ले लीजिएगा, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। ऑलराउंडर में देखिए, ऑलराउंडर में हम यहाँ पर तीन ऑलराउंडर लेके चले हुए हैं, तीन ऑलराउंडर लेके चले हुए हैं। इसमें से सबसे पहले रविंद्र जडेजा, एल्विन वीक है और बीडी लीडी है, ठीक है। यहाँ पे तीनों ऑलराउंडर अच्छे काम आने वाले हैं, लेग स्पिनर है और यहाँ पे जो आपको फास्टर बॉलर देखने को मिल ही जाएगा। तो ऐसे में क्या करना है, ऐसी स्थिति में रविंद्र जडेजा के साथ भी आप कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और बीडी लीडी को भी कैप्टन या फिर वीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके लिए अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं, ठीक है, अच्छे उदाहरण रह सकते हैं। चलिए आप बात करते हैं ऑलराउंडर में। तो यहाँ पे ऑलराउंडर बात हो गया, अब बात करते हैं बॉलर में। दोस्तों यहाँ पे हम बॉलर तीनों इंडिया के लिए हुए हैं, वो इसलिए लिए हुए हैं क्योंकि इंडिया पहले बैटिंग करेगी, तो यहाँ पे इंडिया पहले जब बैटिंग करेगी यहाँ पर तो अच्छा स्कोर ये सब कर लेगा, ठीक है। और वहाँ पे नीदरलैंड आएगी तो इस पर प्रेशर बना रहेगा चेस करने के लिए, तो वहाँ पे विकेट जल्दी गवा देगा नीदरलैंड का खिलाड़ी। तो इसीलिए तीनों को हम लेकर चले हुए हैं, तीनों फास्टर बॉलर है। यहाँ से पंद्रह ओवर के बीच में चार से पाँच विकेट निकाल लेंगे, उसके बाद रविंद्र जडेजा आएंगे तो कुछ एक दो विकेट निकालेंगे, फिर ये लोग आएंगे डेथ ओवर में, फिर यहाँ पे विकेट निकालेंगे और इसका टीम का यहाँ पे खात्मा हो जाएगा। तो इस तरह से आपको देखना पड़ेगा और इस तरह से टीम बना सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं कि बॉलर को आप कब कैप्टन बनाएंगे, तो उसके लिए हमने दूसरा टीम बना के रखा हुआ है, ऐसे स्थिति में आप बिल्कुल उसके साथ बना सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं कि बॉलर का, बॉलर को आपको कब बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे बॉलर में सबसे पहले हम आते हैं कि नीदरलैंड। दोस्तों अगर नीदरलैंड पहले बैटिंग करती है तो ऐसे स्थिति में आपको पूरा ध्यान रखना पड़ेगा बॉलर पर, ये आपके लिए बॉलर पे ज़्यादा फोकस रखना पड़ेगा। तो ऐसे स्थिति में क्या करना है वो हम आपको बताने वाले हैं। देखिए एस एडवर्ड चौथे पाँचवें नंबर पर आएंगे, चौथे पाँचवें नंबर पर आएंगे तो ये आपको देखने को मिल जाएगा कि ये खेलने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ पे बॉलर देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जसप्रीत बुमराह, यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, एक प्लेयर को ड्रॉप करके, इसे ड्रॉप करके आप जा सकते हैं सिराज के साथ। यहाँ पे आपके पास सिराज भी ऑप्शन है, सिराज के साथ जा सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों के इस्तेमाल कर सकते हैं इसे बॉलर के लिए। ऐसे स्थिति में आप बॉलर का करेंगे तो जो नीदरलैंड पहले बैटिंग अगर करती है तो फिर यहाँ पे इनका विकेट चटकने का ज़्यादा संभावना रहता है। ऐसे स्थिति में आप बॉलर को कैप्टन बना सकते हैं। उसके अलावा जो ओपनर बैट्समैन है ये सभी आएंगे और यहाँ पे जो अगर देखा जाए कि ऑल आउट होने का संभावना कितना बन जाता है नीदरलैंड का, तो यहाँ पे ज़्यादा स्कोर करेगी तो 100 से लेकर 150 या फिर आपको देखने को मिल जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा 200। तो इतना जो चेस करने का है वो रोहित शर्मा, विराट कोहली और शुभमन गिल ये सभी चेस कर लेंगे। तो ऐसे स्थिति में विकेट आपको निकाल के दे देंगे बॉलर, सभी सभी बॉलर देने वाले हैं। तो ऐसे स्थिति में आप इसके साथ जा सकते हैं और वैसे वॉइस कैप्टन आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, इसके साथ जा सकते हैं मोहम्मद शमी के साथ। तो यहाँ पे हम बात करते हैं जो दोस्तों विकेट कीपर में एक विकेट कीपर लेकर चले हुए हैं जब नीदरलैंड पहले बैटिंग करेगी तो एस एडवर्ड को, ठीक है। बैटर्स में रोहित शर्मा और विराट कोहली, शुभमन गिल। इसके अलावा जो भी बैट्समैन आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर सभी को हमने ड्रॉप कर दिया है, इसलिए ड्रॉप किया कि ये सभी बैट्समैन ही जीता जिता देंगे यहाँ पर। तो ऐसे स्थिति में आपको इस पर ध्यान देना पड़ेगा, इस खिलाड़ी को लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे हम जो ओपनर बैट्समैन है नीदरलैंड का वो सभी को हमने ड्रॉप करके रखा हुआ है, बॉलर हमने लेकर चला है जिससे कि यहाँ पे विकेट गिरने का चांस ज़्यादा बन सकता है और एक तरफा आप यहाँ पे विन करने का यहाँ पे देखेंगे आपको। वहीं पर बात करते हैं कि दोस्तों कि ऑलराउंडर में तो ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा, सी एकरमैन और विलिक और बी डी है। ओपनर बैट्समैन यहाँ पे हर मैच में पिछला रिकॉर्ड पूरा रिकॉर्ड आप यहाँ पे अगर देख लेंगे दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा जो भी नीदरलैंड का ओपनर बैट्समैन है वो नहीं चला हुआ है। जो भी चला है वो आपको देखने का चौथा राउंड पे जो आते हैं, चौथा राउंड पर या पांचवा राउंड पर वो सभी यहाँ पे रन बनाते हैं। जैसे आपको सी एकरमैन, एल्वन बिक, बी डी ये सब रन बनाते हैं और एस वर्ड, एस एडवर्ड वगैरह रन बनाते हैं। इसके अलावा ओपनर बैट्समैन इनका कभी नहीं बनाया है रन, खास करके किसी भी टीम के खिलाफ, और इंडिया के खिलाफ तो ये टिकने वाली है नहीं। तो ऐसे स्थिति में सभी ओपनर को हम यहाँ पे ड्रॉप करके चल रहे हैं दोस्तों। और यहाँ पे ऑलराउंडर में जितने भी ऑलराउंडर है सी एकरमैन, एलवन वेक और बी डी ये सभी लेके चले हैं। अब बात करते हैं कैप्टन के तौर पे, तो आप इसे भी कैप्टन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे स्थिति में आपके पास ये खिलाड़ी होना चाहिए, ठीक है, एलवन विक और सी एकरमैन होना चाहिए। बॉलर में चलेंगे तो बॉलर भी हम तीन ही बॉलर लेके चले हुए हैं। एक बॉलर यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, इसके जगह पे सिराज को लेके आ सकते हैं, या फिर इस तरह ऐसे लेके चले हुए हैं, अगर कोई एक आउट होगा तो फिर यहाँ पर दूसरा खिलाड़ी आएगा तो यहाँ पे लेके चल सकता है, लेकिन इसे आप ड्रॉप कर सकते हैं, इसके जगह पे मोहम्मद सिराज को लेके आएंगे, ये सभी विकेट निकालेंगे तो फिर यहाँ पे बैलेंस बन जाएगा, ठीक है। तो इस स्थिति में आप लेके चलेंगे। कैप्टन के तौर पे मोहम्मद सिराज, यहाँ पे मोहम्मद सिराज को भी आप जा सकते हैं और जसप्रीत बुमराह भी यहाँ पर है। तो इस स्थिति में आप इसके साथ भी जा सकते हैं दोस्तों और यहाँ पे जडेजा के साथ जा सकते हैं। तो आपको देखा जाएगा कि फाइनल टीम अगर आपको इस तरह बनाना है तो आपको सिचुएशन के अनुसार बनाना है, जो कि हमने आपको बता दिया किस तरह से बनाना है।
उसके अलावा कोई भी यहाँ पर आपको टीम जीएल होगा या फिर आपको gl team हो या फिर किसी भी तरह का अपडेट हो तो आपको टेलीग्राम पर देते हैं, तो आप टेलीग्राम पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।